May and might का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। May and might जो है वो English के मॉडल वर्ब्स हैं, यानी कि may and might are modal verbs in English that are often used interchangeably but there are subtle differences in their meaning. यानी कि May और might जो है English के मॉडल वर्ब्स हैं और इनको कई बार interchangeably यानी कि एक दूसरे की जगह इस्तेमाल किया जाता है, पर उनके मीनिंग में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, तो थोड़ा वो समझ लेते हैं। सबसे पहले May की बात करते हैं। May का इस्तेमाल जो है वो परमिशन के लिए हम करते हैं, यानी कि may is common use to express permission और टू आस्क फॉर परमिशन, यानी कि परमिशन लेने के लिए हम May का इस्तेमाल करते हैं। For example, may I go to the rest room, यानी कि क्या मैं रेस्ट रूम में जा सकता हूँ, ऐसा कहने के लिए हम May का इस्तेमाल करते हैं। या फिर पॉसिबिलिटी के लिए May का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि may can also indicate a possibility, यानी कि पॉसिबिलिटी दिखाता है, जैसे कि it may rain later, यानी कि आज या बाद में बारिश हो सकती है। अब might की बात करते हैं तो might भी जो है वो पॉसिबिलिटी दिखाता है, या might की जो टेंटेटिवनेस होती है वो ज़्यादा होती है, यानी कि May का मतलब हो सकती है पर ज़्यादा संभावना हो तो May की जगह हम क्या कहेंगे, might कर देंगे। यानी कि जैसे it might rain today या it might rain later का मतलब हुआ कि आज ज़्यादा संभावना है कि बारिश होगी। यानी कि might is also used to express possibility but it tends to suggest a greater degree or uncertainty or tentativeness. For example, it might snow tomorrow, यानी कि कल हो सकता है कि बर्फ गिरे। इसके अलावा इसका May के पास्ट टेंस के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि past tense of may. In some cases might is used as the past tense of may. For example, he said he might come later, यानी कि यहाँ पर जो है might को May के पास्ट टेंस के रूप में इस्तेमाल किया गया है, जैसे कि उसने कहा वह बाद में आ सकता है, यानी कि वह बाद में आ सकता है, उसने ऐसा कहा, तो उसके लिए यहाँ पर हम May की जगह might का इस्तेमाल करते हैं एज ए May का पास्ट टेंस। तो इस तरीके से May और might को हम इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि in summary both may and might can express possibility but might often implies a higher level of uncertainty. Additionally, may is commonly used for permission while might is sometimes used the past tense of may. यानी कि higher level of uncertainty के लिए हम might का इस्तेमाल करते हैं और इसके अलावा may के past tense के रूप में भी might का इस्तेमाल हम करते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।